जब बच्चे calculation के लिए paper और pen का istatmal करते हैं तब बच्चों का left brain ही काम करता है क्योंकि left brain calculation, emotion और judgment का काम करता है और right side का brain imagination, creativity और memory का काम करता है जब बच्चे अबएकस का opi.o करके calculation करते हैं तब उन्हें दोनों side के brain का opi.o करना पड़ता है क्योंकि right side के brain से अबेकल्स को imagine और visualize करके numbers को याद रखके left side के brain से calculation करना पड़ता है इससे बच्चों को अपने दोनों brain का उपयोग करना पड़ता है और numbers को याद रखना पड़ता है जिससे बच्चों की याद शक्ति में वृद्धी होती है दूसरा रचनात्मक्ता में सुधार हम सब जानते हैं हमारे ब्रेन में असीम शम्ताएं होती है जब बच्चे केल्कुलेशन के लिए दोनों ब्रेन को उपयोग सुरू कर देते हैं तब उनका मेंटल मेथ इंप्रूव होता है जिससे बच्चों की रचनात्मक्ता शक्ती बढ़ती है तीसरा एक अगरता में उलती है अबेकस बच्चों को अबेकस अपने दिमाग में इमेजिन और विजुलाइज करना पड़ता है और नंबर्स को याद रखना पड़ते हैं और इसके लिए उन्हें फोकस बनाए रखना पड़ता है जिससे बच्चों का कोंसेंट्रेशन पावर बढ़ता है चोथा समझ कोसल हावड यूनिवर्सिटी दवारा किये गए सर्वे से पता चला स्टुडेंट्स की सफलता में 88% योगदान उनकी खुद की समझ कोसल का है और सिर्फ 12% योगदान एकडमिक स्किल्स का है इसलिए जब बच्चे लंबे समय तक अबेकस का उपयोग करते हैं तो उनकी समझ कोसल में जबरदस्त बढ़तरी होती है इस तरह से अबेकस शक्ति में वुरुद्धी, रचनात्मक्ता में सुदार, एकागरता में वुरुद्धी और समझ कोसल में बढ़तरी जैसे फायदे होती है